जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः। गुरु साक्षात परम ब्रह्म। तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी। गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। पातंजल योग सूत्र ग्रंथ का अध्ययन चल रहा है और उसमें समाधिपाद के अंतर्गत बारह श्लोक हो चुके हैं, सूत्र हो चुके हैं। आज तेरहवें सूत्र को देखने का प्रयास करेंगे। अभी तक जो देखा, कहा योग चित्त वृत्ति निरोध, चित्त की वृत्तियों को रोकना ये योग है। फिर चित्त की वृत्तियाँ बताई कितने प्रकार की होती हैं, और उसके बाद बताया कि अभ्यास से और वैराग्य से उनका निरोध होता है। अपन ने यह भी समझा कि किसी भी सांसारिक कार्य या प्रगति के लिए, उन्नति के लिए, लक्ष्य प्राप्ति के लिए भी अभ्यास और वैराग्य की आवश्यकता है। अब यहाँ बताते हैं कि देखो अभ्यास क्या है और वैराग्य क्या है, तो उसके संदर्भ में पहले योग की दृष्टि से देखें और फिर सांसारिक उन्नति की दृष्टि से भी यथासंभव उसको समझने का प्रयास करेंगे। तो सूत्र क्रमांक तेरह में कहा, यत्र स्थितौ यत्नाभ्यासः। क्या कहा कि उसमें स्थित होने का प्रयत्न करना, यत्न करना वो अभ्यास है, ऐसा अर्थ किया। और क्या ट्रांसलेशन मिला? तत्र, तत्र मतलब वृत्तियों के निरोध के संदर्भ में, यानी जो अभ्यास करना है तो वो किसके लिए करना है? वो जो वृत्तियाँ हैं, योग चित्त वृत्ति निरोध का, तो उन चित्त की वृत्तियों के निरोध के संदर्भ में स्थितौ मतलब चित्त की स्थिरता के लिए, चित्त की स्थिरता के विषय में यत्न यानी किया गया प्रयत्न, कैसा? उत्साहपूर्वक योग के अंगों का अनुष्ठान, वो अभ्यास कहा गया। यानी क्या कहा कि योग के जो भी अंग आगे बताएँगे उनमें उत्साहपूर्वक, ऐसा नहीं डल मन से, हाँ, निराश मन से नहीं, उत्साहित होके, उत्साहित होके किसमें अभ्यास करना, किसमें प्रयत्न करना, वो जो योग के अंग है। क्यों करना? कि चित्त की जो वृत्तियाँ हैं उनका निरोध हो जाए। तो चित्त की वृत्तियों के निरोध के लिए चित्त की स्थिरता की प्राप्ति के लिए उत्साहपूर्वक किया गया योग के अभ्यास, योग के अंगों का अभ्यास, प्रयत्न, वो अभ्यास कहलाता है। ये उसका अर्थ लगेगा। चाहे जो एफर्ट लगा और वो अभ्यास हो जाए, ऐसा नहीं है। जो हमारा लक्ष्य है, गोल है, टारगेट है, जो हमने निर्धारित किया है, उसको कैसे करना, उसमें उत्साहपूर्वक उसको करना। तो क्या कहा, और थोड़ी व्याख्या में देखें कि राजस तामस आदि विषय की जो वृत्तियाँ हैं उससे शून्य होके, चित्त में हर्ष शोक आदि तरंगों से रहित होके, सात्विक निर्मल और एकाग्र वृत्ति प्रवाह को स्थिति कहते हैं। स्थिति किसको कहते हैं? कि जिसमें रज और तम नहीं है, जो द्वंद्व में नहीं है, कैसी है? सात्विक है, मल रहित है, निर्मल है, और कैसी है? फोकस्ड है, एकाग्र है, उस प्रकार की स्थिति कहा। और दूसरा उन्होंने क्या कहा भाष्यार्थ में? उस स्थिति को प्राप्त करना और उसको बनाए रखना। देखो, प्राप्त करना क्षणिक रूप से हो सकता है वृत्ति को, है ना, पर उसको मेंटेन रखना, उसको बनाए रखने के लिए जो प्रयत्न, अर्थात मानसिक उत्साह और दृढ़तापूर्वक संकल्प और उस स्थिति को आचरण में लाने की इच्छा से स्थिति के यम नियम आदि अंतरंग और बहिरंग साधनों का अथवा श्रद्धा, वीर्य, स्मृति, समाधि और प्रज्ञा, या सब आगे आएँगे, बताए जाने वाले साधनों का अभ्यास या अनुष्ठान जो है उसको अभ्यास <coughs> कहा है। थोड़ा दोहराते हैं तो देखो सरल होगा। क्या कहा कि सब चीज को अभ्यास नहीं कहा, वो जो मानसिक उत्साह के साथ में और दृढ़ संकल्प किया, किसका, कि इन सब स्थिति को मैं आचरण में लाऊँगा। किसको आचरण में लाऊँगा? योग के, यानी जो अंग हैं, अंतरंग और बहिरंग जो है, और वो क्या है वो आगे बताएँगे, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि। तो उसमें जो यम और नियम है, अहिंसा है, सत्य है, अस्तेय है, ब्रह्मचर्य है, अपरिग्रह है, शौच है, संतोष है, तप है, स्वाध्याय है, ईश्वर प्रणिधान है, ये आगे सब अंग आएँगे, वहाँ उसकी व्याख्या करेंगे। तो क्या कह रहे हैं कि देखो उन सबको किसके साथ में? श्रद्धा के साथ में, उत्साह के साथ में और याद रखने के साथ में उन साधनों का अनुष्ठान करना, जीवन में उतारना, ये अभ्यास का है, इसको अभ्यास कहा है। इसका सत्य का पालन करना, सत्य, अहिंसा, नॉन वायलेंस, अस्तेय चोरी नहीं करना, ब्रह्मचर्य ब्रह्म में रहना, दृष्टा में रहना, अपरिग्रह आवश्यकता से अधिक वस्तुओं का संग्रह ना करना, फिर और भी है, शौच है, संतोष है, जो प्राप्त है अपने को उसमें संतोष रखना, स्वाध्याय है, संबंधित ग्रंथों का स्टडी करना, अध्ययन करना, ईश्वर प्रणिधान है, ईश्वर को सब कुछ समर्पित करना, है ना। तो इस प्रकार से सब आगे आएंगे यम के अंग, तो उनमें उनका अनुष्ठान करना, जीवन में उतारना, उनका पालन करना, ये जो प्रयत्न है, इसको क्या कहा? इसको अभ्यास कहा। अभ्यास मतलब क्या है? अभ्यास मतलब एफर्ट, अभ्यास मतलब प्रयत्न। तो किसका प्रयत्न करना? जीवन में ये योग के जो आंतरिक अंग हैं, है ना, जैसे यम और नियम का है, तो दैनिक जीवन में जब ये अंदर उतरेंगे, उत्साह के साथ में उतरें, कौन सा? श्रद्धा यानी रिस्पेक्ट होना चाहिए, फेथ होना चाहिए, डिवोशन होना चाहिए, सरेंडर होना चाहिए। किसके प्रति? जिस मार्ग पे और जिस रास्ते पे और जिस लक्ष्य पे आपको पहुंचना है और जिस मार्ग पे चलना है, उसके प्रति आपका सरेंडर हो, डिवोशन हो, फेथ हो, है ना। यहाँ अपना लक्ष्य क्या है? वो चित्तवृत्ति निरोधा। तो जो यम बताए उनका पालन करे, सत्य का, जीवन में सत्य का आचरण हो, अहिंसा का आचरण हो, मन वचन कर्म से सत्य, अहिंसा, अस्तेय, चोरी नहीं करना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, दृष्टा में साक्षी में रहना, ये सब इनके लिए जब एफर्ट लगा के इसमें रहने का दैनिक जीवन में अभ्यास करेंगे, बहुत कठिन लगता हो मान लो आज के वातावरण के संदर्भ में, तो हालांकि ये शास्त्र की दृष्टि नहीं है, एक व्यवहारिक दृष्टि, शास्त्र की सारी दृष्टि व्यवहारिक होती है, पर आज के समय में जिसको कठिन लगे वो नियम ले कि सोमवार का दिन है तो आज झूठ बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा, ऐसा पूरा दिन। मंगलवार का दिन है तो आज सत्य का पालन करूंगा, आज अहिंसा का पालन करूंगा। जब एक एक दिन एक एक यम या नियम को देंगे तो उससे होगा क्या? उससे होगा कि आपको वो सरल लगेगा, क्योंकि ये अपना स्वभाव है। सच बोलना ये स्वभाव है। झूठ किसी निमित्त से, किसी कारण से बोलते, अन्यथा वास्तविक रूप में अपना जो स्वभाव है वो सत्य है।
और किसी कारणवश काल के वशीभूत होके वो हमको ऐसा लगता है कि सत्य बोलना जो है वो डिफ़िकल्ट है, पर सत्य बोलना सरल है, याद नहीं रखना पड़ता किसको क्या कहा। तो ऐसे जब एक एक यम का नियम का अपन पालन करेंगे और उसका जो अभ्यास करेंगे, उसी को अभ्यास कहते हैं। तो इस प्रकार से जो अभ्यास और वैराग्य बताया कि उनके पालन करने से चित्त की वृत्तियों का निरोध होता है तो उसमें अभी अभ्यास को बताया। अभ्यास कैसे करना, कितने समय करना, वो अगले सूत्र में कहेंगे। तो आज इतने ही कह के वाणी को विराम देते हैं। आगामी पाठ में, आगामी इकाई में सूत्र क्रमांक चौदह को देखने का प्रयास करेंगे। जय गुरुदेव।